तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड। फर्स्ट का सेकंड नंबर क्वेश्चन में आप लोगों को हमने ग्राफ बताया हुआ है और ग्राफ आप लोगों को खुद से बना करके लाना है, राइट। अब आज हम लोग सीखने वाले हैं इसमें प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि और चलिए इसमें देखिए सबसे पहले कह रहा है पेंसिल और कलम के बारे में दिया हुआ है और इसी का मूल्य आपको निकालना भी है। तो जब हम ग्राफ बनाएंगे तो ग्राफ में जो लाइन होगा वो लाइन प्रतिच्छेदी होगा, प्रतिच्छेद जहां पर करेगा उस हिसाब से एक्स और वाई होगा, ठीक है। ये आप लोगों का होमवर्क है कि आप इस सवाल को ग्राफीय विधि से बना करके लाएंगे क्योंकि ग्राफ आपको सिखाया गया है। आज इसी सवाल में हम लोग अलग से सीखेंगे, किताब नहीं बोल रहे, हम अलग से सीखेंगे प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि और वज्र-गुणन विधि। क्लियर? चलिए लिखना स्टार्ट कीजिए। माना कि पहले पेंसिल दिया हुआ है या कलम दिया हुआ है? पेंसिल। तो हम लिखेंगे माना कि एक पेंसिल का मूल्य दिया हुआ है, कीमत दिया हुआ है, एक ही बात हुआ, जो भी लिखना है। तो लिखिए माना कि एक पेंसिल का मूल्य बराबर एक्स रुपया, हम पेंसिल की कीमत को एक्स मान लेंगे, एवं एक कलम का मूल्य बराबर वाई रुपया। प्रश्न से अब आप लोग लिखना बंद कर सकते हैं क्योंकि बोर्ड पे लिखा हुआ है, बाद में लिखिएगा। प्रश्न में देखिए सवाल में दो स्थिति दिया होगा। पहले स्थिति में कितना पेंसिल खरीदा जा रहा है और कितना कलम। तो आप मुझे बताओ जब एक पेंसिल खरीदूंगा तो एक्स रुपया खर्च होगा, तो पांच पेंसिल के लिए कितना खर्च करना पड़ेगा? पांच एक्स रुपया। उसी प्रकार एक कलम का मूल्य हमने वाई माना हुआ है और हमें सात कलम खरीदना है तो कितना होगा? बराबर टोटल कितना रुपया होगा? टोटल पचास। हम लिखेंगे पचास। तुम लोग लेट क्यों आए हो? सभी बाहर खड़े रहो, जल्दी बैठो। पांच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास, समीकरण फर्स्ट। एवं दूसरे स्थिति में हम लोग सात पेंसिल खरीद रहे हैं और पांच कलम, तो सात पेंसिल का कितना हो जाएगा और पांच कलम का, और टोटल रुपया कितना खर्चा हुआ है? तो मुझे लगता है कि इस टाइप का सवाल तो आप लोग बना ही लोगे। और बिहार बोर्ड सबसे ज्यादा इसी टाइप का क्वेश्चन पूछता है, ज्यादा हार्ड नहीं पूछता है, ठीक है। खास करके दो नंबरी क्वेश्चन में, पांच नंबरी भी पूछ सकता है, ग्राफ में भी पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। चलिए अब देखते हैं। अब इन दोनों समीकरण को आपको ग्राफ बनाना तो आता है, ग्राफ बना लीजिएगा। आज हम इसमें आपको अलग अलग विधि सिखाएंगे, जिसमें सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे प्रतिस्थापन विधि।
तीनों विधि से हम आपको सवाल को निकालना सिखाएंगे, सॉल्व करना सिखाएंगे, फिर आप कोई भी समीकरण को सॉल्व कर लेंगे। फिर आता है वर्ड प्रॉब्लम, इसमें ये भी वर्ड प्रॉब्लम ही है, शब्दों में था तो शब्दों से समीकरण बना, बना देंगे हम आपको, और फिर समीकरण को आप खुद से सॉल्व करेंगे। फिर जो कोई दिक्कत होगा तो आप पूछ लीजिएगा। प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि में हम लोग क्या करते हैं, समीकरण फर्स्ट या सेकंड से एक तीसरा समीकरण बनाते हैं। कैसे समझते हैं, जैसे मान लीजिए आप ही लोग बताइए, समीकरण फर्स्ट से बनाऊं या सेकंड से बनाऊं? चले फर्स्ट से ही बना लेते हैं। तो हम लिख देंगे समीकरण फर्स्ट से, क्या लिख देंगे? अब उसके बाद आपको कुछ भी लिख देना है, या तो y बराबर लिख लीजिए या x बराबर लिख लीजिए, जो मर्जी वो लिख लीजिए, आपकी मर्जी, ठीक है। तो चलिए हम y बराबर ही लिख लेते हैं, कोई दिक्कत? तो अगर समीकरण फर्स्ट से हमने लिखा y बराबर, क्या लिखा? तो आपको समीकरण फर्स्ट को गौर से देखना है और y को छोड़ के बाकी सबको भेज देना है दाहिनी ओर। तो y के साथ सात लगा हुआ है, इसको बाद में भेजेंगे, पहले तो 5x को भेजेंगे, 5x को भेजेंगे, 5x उधर गया, उधर पहले से कौन था? 5x plus में था, उधर गया तो माइनस पांच एक्स, सात गुना में है, इधर आएगा तो बट्टा सात, बस हो गया समीकरण थर्ड। आपको पता होगा जब हम ग्राफ बनाते हैं इसी तरीके से फॉर्मेट बनाते हैं और तब x का मान रखते हैं, y का मान निकलता रहता है बॉक्स में, ठीक है, यही था। चलिए तो इसी सवाल में हम सब कुछ देखेंगे। तो समीकरण थर्ड हमने बना लिया, समीकरण थर्ड में हमने किसका मान निकाला है, बस ये मान हमने क्या कहां से बनाया है, तो फर्स्ट से बनाया है, तो इसको मान को सेकंड में रखो, और यदि मैं सेकंड से बनाया होता तो मान कहां रखता, बस या, ये बात ध्यान रखना है। समीकरण सेकंड में y का मान रखने पर, y का मान अगर हमने फर्स्ट से बनाया थर्ड तो सेकंड में रखेंगे। आप लोग सर फर्स्ट में क्यों नहीं रख सकते, अगर आप फर्स्ट में रखोगे ना y का मान ये, तो क्या होगा ना, कटकुट जाएगा पूरा, ठीक है, x भी खत्म हो जाएगा, इसलिए आप नहीं रख सकते, ठीक है। जब आप बनाओगे रख के तो देख लेना, वो घर पे अपना रफ करके देख लेना। सेकंड में हम y का मान रखेंगे। अब सेकंड को अच्छे से देख लो, क्या लिखा है, सात एक्स, तो मैंने लिखा सात एक्स, कोई दिक्कत, प्लस पांच वाई, तो पांच और y, तो y के जगह पर क्या है,
पचास माइनस पाँच एक्स बटा सात।
तो सब कुछ y के जगह पे लिख दो, कोई दिक्कत यहां तक किसी को, बराबर क्या है, हमने लिख दिया छियालीस। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, x का मान आ जाएगा सात एक्स प्लस, आराम से देखिएगा, इसको गुणा करना है, पांच को पचास से कितना होगा, माइनस पांच पच्चे पच्चीस एक्स बट्टा में बराबर छियालीस, सात सते उनचास एक्स प्लस दो सौ पचास माइनस पच्चीस एक्स बट्टा सात। यहाँ पे क्या क्या आपको समझ में आ गया होगा, भिन्न जोड़, यानी कि बट्टा में सात था तो सात लघुत्तम हो गया, इसके बट्टे में कुछ नहीं था, नीचे हड़ में गुना किया सस्ते उनचास। यहाँ तक क्लियर, कोई दिक्कत? बराबर छियालीस। उनचास एक्स माइनस पच्चीस एक्स कितना होगा, चौबीस एक्स। उनचास में से पच्चीस घटता है तो नहीं होता है, प्लस कितना है, सात किसमें है, उधर जाएगा तो, तो सात छक्के बयालीस का हासिल, सात चौक अट्ठाईस चार, ढाई सौ प्लस में उधर जाएगा तो, इसलिए एक्स बराबर चौबीस गुना में उधर जाएगा तो तीन सौ बाईस में से दो सौ पचास घटाना है, यही ना, तो कितना हो जाएगा बहत्तर बट्टा काटेंगे तो x का मान क्या निकल गया, x का मान क्या निकल के आया। अब इस मान को देखिए, हमने एक बार समीकरण फर्स्ट को यूज किया थर्ड बनाने के लिए, उसी मान को सेकंड में रख दिया, अगर सेकंड से बनाते तो फर्स्ट में रखते, अब सेकंड से एक मान निकल जाएगा। याद रखिए जैसे y बराबर लिखा है ना तो x का मान निकलता है, ठीक है, x बराबर लिखा होता तो y का मान निकलता। अब ये मान x का उठा के यहाँ पे डाल दीजिए, y का मान निकल जाएगा, यानी थर्ड में डाल देंगे। क्या सर फर्स्ट में सेकंड में डालने से नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा, आप चाहो तो कहीं भी रख दो, फर्स्ट में रखोगे तभी बनेगा, सेकंड में रखोगे तब भी बनेगा, थर्ड में रखोगे तब भी बनेगा। लेकिन थर्ड में रखने से क्या होता है ना, यहाँ पे ऑलरेडी हमारा इक्वेशन बना पड़ा है y बराबर, इसलिए हम थर्ड में रखते हैं। तो लिख देंगे समीकरण थर्ड में x का मान रखने पर y बराबर, तो हमने लिख दिया y बराबर क्या लिखा है, पचास माइनस पांच एक्स यानी पांच गुने, तो x का मान कितना है चौबीस तिया बहत्तर कटा था, तीन बट्टा में सात, पचास माइनस पांच तिया पंद्रह बट्टा सात, पचास में से पंद्रह गया तो पैंतीस बट्टा कट के तो सात पंचे। तो हम क्या देख रहे हैं, x का मान कितना आ रहा है, y का मान कितना आ रहा है, कोई दिक्कत यहां तक? अब देखिए हमने x और y किसको माना था, पेंसिल का मूल्य और कलम का मूल्य माना था ना, लास्ट में हम लिख देंगे अतः एक पेंसिल का मूल्य बराबर तीन रुपया एवं एक कलम का मूल्य बराबर, कोई दिक्कत? लास्ट में अतः देके लिख लेंगे पक्का। अतः तुम लोग का टाइम कब है?
तो अब हम लिखेंगे अतः एक पेंसिल का मूल्य, एक पेंसिल का मूल्य बराबर, तो एक पेंसिल का मूल्य क्या कितना निकला एक्स का मान, तो हम लिख देंगे बराबर तीन रुपया एवं एक कलम का मूल्य बराबर। इस तरह से आप एग्जाम में बनाओगे, जो भी नंबर रहेगा पूरा का पूरा नंबर आपको मिल जाएगा, चाहे दो नंबर में पूछे या पांच नंबर पूछे। हो सकता है एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछे, तो ऑब्जेक्टिव में आप जितना फास्ट बना सकते हैं उतना बढ़िया बात। ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। अब जब आप ग्राफ बनाओगे इसका, तो ग्राफ भी आपका तीन और पांच पे ही कटेगा। तो x का मान तीन लिख देंगे, कटान बिंदु तीन कॉमा पांच, इसलिए x बराबर तीन y बराबर पांच और बन जाएगा, ठीक है। तो ग्राफ बना के लाइएगा। अब उसके बाद समझिए, ये तो था प्रतिस्थापन विधि। अब हम इसमें सीखेंगे विलोपन विधि। इसी क्वेश्चन में मैं आपको सिखाता हूं विलोपन विधि क्या होता है। फिर हम लोग सीखेंगे इसके बाद वज्र गुणन विधि, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। विलोपन विधि इंग्लिश में कहते हैं एलिमिनेशन मेथड, इसको बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन मेथड। फोकस्ड विलोपन विधि। विलोपन विधि में क्या करते हैं सुनो, ये क्या है समीकरण फर्स्ट, अभी लिखेगा कोई नहीं। ये क्या है, ये क्या है, दिक्कत क्या है, अभी क्या लिख रहे हो, क्यों लिख रहे हो, फोटो तो मिल ही जाएगा तुम लोगों को, फोटो से लिख लेना। समीकरण फर्स्ट और ये समीकरण सेकंड, दोनों में x और y वाले एक को हम विलुप्त कर देंगे, इसलिए इसका नाम है विलोपन विधि। कौन सा विधि? यानी विलुप्तीकरण विधि या विलोपन विधि या एलिमिनेशन मेथड। एक को एलिमिनेट कर देंगे, x वाले को या y वाले को हम क्या करेंगे, एलिमिनेट कर देंगे, मतलब हटा देंगे। अब हटाने के लिए क्या करेंगे सुनिए, जैसे कि मान लीजिए हमको y वाले को हटाना है, किसको हटाना है? वैसे विलोपन विधि के लिए दो तीन क्वेश्चन सॉल्व करवाना पड़ेगा, लेकिन पहले इस क्वेश्चन को समझिए। तो हम क्या करेंगे सुनिए, समीकरण फर्स्ट में सेकंड वाले के y के गुणांक से गुणा करेंगे। समझ में नहीं आया तो कोई बात नहीं, मैं लिख के समझाता हूं आराम से। मैं लिखूंगा समीकरण फर्स्ट गुना फर्स्ट को इससे गुना, यानी पांच है तो पांच से, और सेकंड गुने समीकरण सेकंड गुने, तो सेकंड को इससे गुना सात से, सात से। ऐसा क्यों करते, थोड़ी देर में आप समझ जाएंगे। अगर यहां पर गुणांक सेम सेम होता तो मुझे गुणा करने की कोई जरूरत नहीं थी, सीधा कट जाता। अब गुणा करो समीकरण फर्स्ट को पांच से, तो इसको पांच से करो, पांच पांच पच्चीस, ये हो गया आपका पच्चीस एक्स प्लस सात पंचे पैंतीस वाई बराबर, ये आपका पचास है, पचास पंचे दो सौ पचास। अब सात से करना है, सात सत्ते उनचास एक्स प्लस पांच को सात से कितना हो गया पैंतीस वाई बराबर, फिर यहां पे क्या है छियालीस, और छियालीस को सात से गुना करोगे तो होगा तीन सौ बाईस। क्या होगा, क्योंकि देखो हमने ऑलरेडी यहां पे भी किया था ना, तो मुझे पता था। अब आपको करना क्या है, दिमाग क्या लगाना है, ध्यान दीजिएगा।
Y वाले का गुणांक सेम सेम हो गया, दोनों का चिन्ह एक जैसा हो, यानी दोनों प्लस में ही हो या दोनों माइनस में ही हो, तब हम लिखते हैं घटाने पर। यदि चिन्ह अपोजिट हो, एक माइनस में हो दूसरा प्लस में हो, हम लिख देंगे जोड़ने पर, क्योंकि जब ही हम जोड़ेंगे दोनों को तो कट जाएगा, प्लस माइनस कट जाएगा। लेकिन घटाने, अब हम क्या करेंगे, इसमें से इसको घटाएंगे, तो घटाने पर क्या होता है, चिन्ह अपोजिट हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा। तो चिन्ह बदलने पर ये प्लस था तो माइनस हो गया, जैसे हम भागा में करते हैं, प्लस का उल्टा माइनस, ये प्लस का उल्टा, ये प्लस है तो उल्टा माइनस। अब ये हो गया इसका अपना ओरिजिनल चिन्ह। तो पैंतीस वाई प्लस में, ये माइनस में, ये आपका कट गया। यहां है पच्चीस एक्स और यहां है माइनस उनचास एक्स, घटाएंगे तो पच्चीस में से उनचास जाएगा तो माइनस में होगा, क्योंकि छोटा में से बड़ा नंबर जा रहा है, तो माइनस और उल्टा घटा दीजिए, नौ में से पांच गया चार और चार में से दो गया दो, यानी माइनस चौबीस एक्स क्या आ जाएगा। सेम यहां पे भी छोटा में से बड़ा घटाना है तो नंबर माइनस में ही आएगा, हाँ है ना, और घटा दीजिए, दो में से जीरो गया दो, बारह में से पांच गया सात, तो कितना आ गया माइनस बहत्तर। माइनस चौबीस पूरा का पूरा गुना में है, उधर जाएगा तो भागा में आ जाएगा, इसलिए x बराबर माइनस बहत्तर बट्टा माइनस चौबीस, माइनस से माइनस कट गया, चौबीस दिया बहत्तर, x का मान कितना आ गया, तीन आ गया। क्लियर है? तो देखिए यहां पर, यहां पे x का मान तीन आ गया, प्रतिस्थापन विधि में जब हमने बनाया तो यहां पे आके x का मान तीन आया। यहां से समझिए बात को, क्योंकि यहां तक तो सब क्वेश्चन बनाना पड़ेगा, चाहे आपको सवाल किसी विधि से बोले, या तो समीकरण दिया रहेगा या बनाएंगे, दो ही चीज होता है। वर्ड प्रॉब्लम, शब्द वाले में क्या होता है, आपको समीकरण बनाना होता है, सीधा समीकरण दे देता है तो समीकरण दिया रहता है, बस यही होता है कहानी। अब इस x के मान को आप कहीं भी डाल दो, या तो फर्स्ट में डाल दो या आपका बन जाएगा। चलिए फर्स्ट में ही डाल देते हैं। समीकरण फर्स्ट में किसका मान रखने पर, x का मान रखने पर, put the value of x in equation first, क्या है पांच एक्स, तो पांच गुना x बोले तो तीन प्लस सात वाई बराबर पचास, पांच तिया प्लस बराबर पंद्रह प्लस में उधर जाएगा तो या सात वाई बराबर पचास माइनस, इसलिए y बराबर सात गुना में है तो पचास में से पंद्रह गया तो बट्टा कट गया तो, तो y का मान कितना आया, x का मान तीन, y का मान पांच। देखिए इस विधि से बनाया वही आया। तो लास्ट में फिर क्या लिखेंगे, वही बात, अतः एक पेंसिल का मूल्य बराबर एवं, कोई दिक्कत, चलिए इसको लिखिए या वज्र विधि बता ही दे, चलो बता ही देते हैं, अभी बोर्ड है बता ही देते हैं। अब हम लोग सीखने वाले हैं वज्र गुणन विधि, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड।
चलिए वज्र-गुणन विधि पढ़ने के लिए हमने आपको फॉर्मूला पढ़ाया था स्टार्टिंग में, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है वो मैं आपको फिर जब वज्र-गुणन विधि पढ़ाऊंगा तब और समझा दूंगा। वैसे मैंने फॉर्मूला आपको समझाया था ये चीजें कैसे, अब चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो ये समीकरण आपका है फर्स्ट, और इन दोनों समीकरण से A one B one C one, A two B two C two लिखना है। और दोनों में एक चीज ध्यान देना है कि समीकरण में अचर पर दाईं ओर है या बाईं ओर है। तो अभी इसमें दोनों में क्या है, दाईं ओर है। अभी मैं समझाता हूँ क्यों जरूरी है। चलिए वज्र-गुणन विधि सीखने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, चलो स्पष्ट में यहां बनाते हैं, फ्रेश में बनाओगे तो अच्छा रहेगा। वज्र गुणन विधि, इसको दूसरी भाषा में कैंची विधि भी कहते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड भी कहते हैं। तो वज्र-गुणन विधि, अब ये अपना समीकरण रहा फर्स्ट और सेकंड। यहां से अपन क्या करेंगे, A one B one C one को लिखेंगे। तो ए वन बराबर, तो आपको पता है ए वन एक्स का गुणांक समीकरण फर्स्ट वाले में पांच, बी वन बराबर सी वन बराबर ए टू बराबर बी टू बराबर सी टू बराबर। अब वज्र-गुणन विधि लिखने के लिए क्या करते हैं, देखिए, चूंकि x बट्टा, जब हम x बट्टा करते हैं तो x का गुणांक होता है ए वन बी वन वाला, हम इसको ढक देते हैं, हम इसको क्या करते हैं, और अब जो बचा इसको क्रॉस कर दो, B one C two minus B two C one. ये लिखने का टेक्निक मैं आपको बता रहा हूं, B one C two minus B two C one बराबर वाई बट्टा। जब हम वाई बट्टा लिखेंगे तो वाई वाले को यानी कि बी वन बी टू को ढक देंगे। जब हम बी वन बी टू को ढक देंगे यानी कि इसको ढक देंगे तो क्या बचा, सी वन बचा। तो सी वन क्रॉस करिए तो सी वन ए टू और minus C two A one. और मैंने आपको बताया था कि अगर अचर पद दाईं ओर होगा तो हम लेंगे माइनस एक बट्टा, याद है। और यदि हम सवाल में जब लिखेंगे और हमारा अचर पद बाईं ओर होगा तो हम लेंगे एक बट्टा, तब हम माइनस एक नहीं लेंगे, बताया था आपको। चलिए अब माइनस एक बट्टा हम लेके देखते हैं। तो माइनस एक यानी अचर पद है, तो अचर पद को ढक दीजिए सी वन सी टू को, तो बचा क्या, A one A two B one B two, cross कीजिए A one B two minus A two B one. I think आपको अब दिक्कत नहीं होगा जब भी आप बनाओगे तो। A one B two minus A two B one या एक्स बट्टा बी वन, अब जिस सबका वैल्यू पता है, मान पता है, मान उठा के रख दो। बी वन बोले तो सात गुना सी टू छियालीस माइनस बी टू पांच, बस मान आराम से रखिएगा। सी वन पचास, क्योंकि मान रखने में गलती हुआ तो सवाल गलत हो जाएगा फिर। वाई बट्टा सी वन पचास गुना A two minus C two Guna A one बराबर माइनस एक बट्टा। जब सवाल एग्जाम में आए ना तो आप किसी विधि से बना सकते हैं, ये विधि, ये विधि, ये विधि। प्रॉपर बोल देगा जिस विधि से तब वही विधि। कभी कभी बोल देता है वज्र-गुणन विधि, कभी कभी बोल देता है विलोपन विधि, कभी कभी बोल देता है प्रतिस्थापन, फिर आप उसी विधि से बनाओगे। बाकी आपको जो विधि अच्छा लगे आप उससे बना सकते हो, अगर नहीं बोलेगा तो। ए वन पांच गुना बी टू कितना, बी टू बी टू पांच माइनस ए टू सात गुना बी वन। हमने सबका मान पुट कर दिया, अब कुछ नहीं करना, कैलकुलेशन करना, सवाल बन चुका है। सात को छियालीस से गुना करेंगे कितना होगा, यहां पर कितना हुआ पचास पंचे, पचास को सात से गुना करेंगे तो सात पंचे पैंतीस, तीन सौ पचास। छियालीस को पांच से गुना करेंगे तो पांच से गुना करना मैंने आपको सिखाया बहुत आसान होता है। छियालीस का आधा करके जीरो डाल दीजिए, अगर संख्या सम हो तो, तो छियालीस का आधा तेईस, जीरो डाल दीजिए, हो गया। आप बोलेंगे सर संख्या आधा ना हो तो, अगर पैंतालीस होता तब क्या करते आप, तो पैंतालीस होता तो कोई बात नहीं, पैंतालीस पे जीरो डाल दो चार सौ पचास, उसका आधा कर दो तो दो सौ पच्चीस, ऐसे भी चल सकता है। या इस पे भी जीरो डाल के चार सौ साठ, उसका आधा तीन सौ, दो सौ तीस, मतलब आसान है। जब आप कैलकुलेशन करोगे तो बहुत टाइम बचेगा आपका। पांच पचे सात सते या एक्स बट्टा तीन सौ बाईस में से दो सौ पचास गया तो वाई बट्टा तीन सौ पचास में से दो सौ तीस गया तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस, नहीं ना, बराबर माइनस एक बट्टा पच्चीस में से उनचास, छोटा में से बड़ा कट रहा है तो माइनस में ही होगा। नौ में से पांच गया चार, चार में से चौबीस ना। अब आप गौर से देखिए यहां माइनस माइनस कट नहीं गया, कट गया। अब क्या करेंगे, इसको एक बार इससे बराबर, फिर y वाले को फिर इससे बराबर, तो लिखेंगे चूंकि x बट्टा बहत्तर बराबर एक बट्टा चौबीस। अब बहत्तर भागा में उधर जाएगा तो गुना में, इसलिए x बराबर, या आप एक कम और कर सकते हैं, यहाँ पे भी कट कर सकते हैं, चौबीस तिया बहत्तर नीचे नीचे, तो तीन एक कम तीन हो गया, इसलिए x बराबर तीन। उसी प्रकार y बट्टा एक सौ बीस बराबर एक बट्टा चौबीस, चौबीस से कटा चौबीस पंचे एक सौ बीस, इसलिए y बराबर आपका x का मान तीन और y का मान पांच आ गया। ये हो गया वज्र-गुणन विधि। आप लास्ट में लिख देना, अतः एक पेंसिल का मूल्य बराबर तीन रुपया एवं एक कलम का मूल्य बराबर प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि और छाप लीजिए, लिखिए।